हेलो फ्रेंड्स, आप सबों का Vijay Series के चौदहवें एपिसोड में स्वागत है। आज 19 फरवरी है और 18 फरवरी से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण Current Affairs बन सकते हैं उसको इस वीडियो सेशन में हम देखेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको डेली महत्वपूर्ण Current Affairs आपको यहाँ मिलेंगे। अगर आपको Current Affairs की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल EduSandhan Test Series से प्राप्त कर सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लग रहा है या आपके लिए फायदेमंद हो रहे हैं कि नहीं, इनकी जानकारी आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर साझा कीजिए और हो सके तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए। तो आज का पहला प्रश्न है, सुजलाम सुफलाम जल अभियान का संबंध किस राज्य से है? ऑप्शन आपके पास है राजस्थान, गुजरात, पंजाब और उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुजरात। हाल ही में गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र भाई पटेल ने सुजलाम सुफलाम जल अभियान के छठे चरण का शुभारंभ किया है। गुजरात से संबंधित कुछ और भी तथ्य हम देखेंगे। अभी गुजरात के गवर्नर है आचार्य देवव्रत, जबकि हाल ही में वहां पे गुजरात हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश सोनिया गोकानी बनी है। तीसवीं राष्ट्रीय बाल विज्ञान कांग्रेस 2023 का आयोजन भी गुजरात में किया गया था, अहमदाबाद सिटी। जबकि पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबाइल यूनिट की शुरुआत भी गुजरात में की। तो इस प्रकार से आप लगभग पाँच से छह महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो है, महत्वपूर्ण आपको पॉइंट जो है एक क्वेश्चन से मिल जाएंगे। तो आप वीडियो को बहुत गौर से देखिए और नोट डाउन करते जाइए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में कौन से भारतीय अमेरिकी यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बने हैं? ऑप्शन दिए गए हैं माधव राव, नील मोहन, राजीव जोशी और सुंदर पिचाई। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Neil Mohan. Neil Mohan हाल ही में यूट्यूब के नए सीईओ बने हैं। ये है भारतीय मूल के हैं, यानी भारतीय और अमेरिकी। कुछ और भी महत्वपूर्ण नियुक्तियां है उसे देखेंगे। टोयोटा एक जो है कंपनी है, इसने हाल ही में फूजी शांति को अपना सीईओ बनाया है। जबकि वह इसके अलावा एक और भी देखते हैं, ये हाईकोर्ट से संबंधित है। इलाहाबाद हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश अभी हाल ही में राजेश बिंदल बने हैं। तो कुछ और सीईओ देखते हैं जो कि विश्व पटल पे है और उसमें भारतीय लोग जो है काफी, मतलब उन लोग की जो है योगदान है, यानी भारत के ही सीईओ वहाँ पे है। तो आप देखेंगे गूगल है, ठीक, गूगल या ये जो है अल्फाबेट जो है, गूगल और अल्फाबेट के जो सीईओ अभी कौन है? सुंदर पिचाई है, सुंदर पिचाई हो गए। इसके अलावे एक और देखते हैं स्टारबक्स, नाम सुने होंगे, स्टारबक्स जो कॉफी बनाती है, महिला मित्र के साथ जो है कुछ लोग जाते भी होंगे वहां पे। तो स्टारबक्स के जो सीईओ है वो क्या है? लक्ष्मण नरसिंहम, ठीक है। इसके अलावा और भी दिखा देखिए आप, माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट के अभी सीईओ है वो सत्य नाडेला है, वो भी क्या है, भारतीय मूल के ही हैं।
है। आईबीएम की बात करते हैं तो आईबीएम में है अभी अरविंद कृष्णा जी, अरविंद कृष्णा, तो ये भी क्या है, भारतीय मूल के ही हैं। इसके अलावा आपको याद होगा माइक्रोसॉफ्ट, माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ है वो तो हम दिखाई ही दिए, ठीक है, वहाँ सत्य नाडेला हो गया। एक है एडोब का है, ठीक है, एडोब रीडर जो है जहाँ पे आप पीडीएफ खोलते होंगे तो एडोब रीडर का भी जो सीईओ है वो भी भारतीय है, इनका नाम है शांतनु, शांतनु नारायण। तो आने वाले जो परीक्षा होंगे उसमें जो है ना यहाँ पे सीईओ से आपको एक प्रश्न आएगा ही, तो ज़्यादा चांसेस है यहाँ से आने का। तो आप जितने भी भारतीय सीईओ है उनका नाम आप जरूर याद रखिए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में आईक्यू एयर द्वारा जारी एयर ट्रैकिंग इंडेक्स के अनुसार विश्व का दूसरा सबसे प्रदूषित शहर कौन रहा? ऑप्शन दिया गया है मुंबई, दिल्ली, कराची और लाहौर। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Mumbai. Mumbai को जो है सेकेंड, सेकेंड पॉल्यूटेड सिटी का रैंकिंग इसमें मिला है, जबकि पहला जो है रैंक मिला है वो लाहौर को मिला है, पाकिस्तान के लाहौर को, दूसरा मुंबई को। तो हम देखें थर्ड क्या है, काबुल है, अफगानिस्तान। ये क्या है, आईक्यू एयर जो है एक स्विस एयर ट्रैकिंग इंडेक्स है जो कि real time world wise air quality monitor करती है, ठीक है। ये जो है यूएनईपी और ग्रीन पीस के साथ मिलकर काम करती है। यूएनपी, यूएनईपी क्या होगा, यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम। तो इनके साथ मिलकर जो है एयर क्वालिटी को मॉनिटर करती है और अपना रिपोर्ट जो है प्रस्तुत करती है। तो चलिए चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पूछा गया है हाल ही में निम्न में से किसे यूनेस्को शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? दिया गया है Angela Merkel, Narendra Modi, Joe Biden और इमैनुअल मैक्रोन। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Angela Merkel. Angela Merkel जो है यह <clears throat> जर्मनी की पूर्व चांसलर रह चुकी है। उन्हें यह पुरस्कार 2015 में सीरिया, इराक, अफगानिस्तान और इरिट्रिया से लगभग 1.1 मिलियन से अधिक शरणार्थियों का स्वागत करने के जो साहसिक निर्णय लिया गया था उनसे प्रभावित होकर दिया गया है। तो यूनेस्को शांति पुरस्कार जो नाम दिया गया है, ये नाम दिया गया है आइवरी कोस्ट के पूर्व राष्ट्रपति फेलिक्स <clears throat> हॉफेंट बोगन के नाम पे इनको सम्मान, यूनेस्को का नामकरण, यूनेस्को शांति पुरस्कार का नामकरण किया गया है। इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। और बात करते हैं हम यूनेस्को के वर्तमान महानिदेशक की, तो ये है आपको अरे प्रश्न संख्या पांच है यहाँ पे, हाल ही में किस लेखक को अकबर कॉकटेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन दिए गए हैं जावेद अख्तर, गीतांजलि श्री, सुभाष चंद्रन और रस्किन बॉन्ड। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C Subhash Chandran. Subhash Chandran एक मलयालम लेखक है, इन्हें अकबर कॉकटेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
किस उपन्यास के लिए, यह प्रश्न ये भी पूछा जाएगा इनको किस उपन्यास के लिए मिला है, तो इनका उपन्यास का नाम है समुद्र शिला। समुद्र शिला के लिए इनका नाम दिया गया। बात करते हैं हम अकबर कॉटरिल का, तो ये थे केरल के एक भारतीय लघु कथा लेखक और उपन्यासकार थे, जिन्हें दो बार केरल साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका। छठे नंबर प्रश्न है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य की पुलिस को राष्ट्रपति का रंग भेंट किया है? यानी राष्ट्रपति का रंग मतलब प्रेसिडेंशियल कलर, प्रेसिडेंशियल कलर का पुरस्कार जो है हाल ही में किस राज्य सरकार की पुलिस को मिला है? ऑप्शन दिया गया है राजस्थान, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और हरियाणा। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number D Haryana. Haryana police को प्रेसिडेंशियल कलर भेंट किया गया है। बात करते हैं अभी तक कुल कितने ऐसे राज्य हैं जिनको यह पुरस्कार मिल चुका है, तो अभी तक केवल 10 ऐसे राज्य हैं जिनको प्रेसिडेंशियल कलर मिल चुका है। इसमें है मध्य प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा, गुजरात, असम, तमिलनाडु और हिमाचल प्रदेश। यह पुरस्कार वीरता और समर्पण के साथ 25 वर्षों के निरंतर सेवा और सेवा की समीक्षा के बाद राज्य पुलिस को दिया जाता है। प्रश्न संख्या सात है यहाँ पे, हाल ही में हैदराबाद में आयोजित फार्मूला ई प्रिक्स 2023 किसने जीता है? ऑप्शन दिया गया है Jean Eric, Pascal Wehrlein, Lewis Hamilton और वाल्टोरी बोटास। इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A Jean Eric. Jean Eric जो है फार्मूला वन ड्राइवर है। ये हाल ही में भारत में हैदराबाद में आयोजित किया गया था फार्मूला ई प्रिक्स 2023, उसमें यह इन्होंने अपना खिताब जीता है। इनकी यह पहली भारतीय भारत में पहला इनका जीत था। बात करते हैं भारत में पहला पहली बार जो फार्मूला ई रेस कहाँ पे हुआ था, तो इसका मेजबानी भी हैदराबाद में ही किया गया था और लगभग एक दशक के बाद भारत में फिर से इसका आयोजन किया गया। प्रश्न संख्या आठ है, निम्न में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में पहली बार एक हिम तेंदुआ देखा है? नहीं, यहाँ पे कौन सी ऐसी राज्य या केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ पे हाल ही में एक हिम तेंदुआ देखा गया है? हिम तेंदुआ को जो है ना घोस्ट ऑफ माउंटेन के भी नाम से जाना जाता है। तो घोस्ट ऑफ माउंटेन जो है किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में देखा गया? ऑप्शन दिया गया है हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। यह उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के दारमा घाटी में लगभग यहाँ पे ग्यारह हजार एक सौ बीस फुट की ऊंचाई के पहली बार जो है ऊंचाई पर जो है पहली बार हिम तेंदुआ देखा गया है। ठीक है, चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पूछा गया है किसे भारतीय थल सेना के अगले उप प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन दिया गया है lieutenant general N R N S R Subramani, B S Raju, M B Suchindra Kumar और ऑप्शन डी दिया गया है अनिल चौहान। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सुचित्र कुमार। सुचित्र कुमार को हाल ही में भारत के थल सेना के उप प्रमुख नियुक्त किया गया है। वहीं बात करते हैं थल सेना के प्रमुख का, तो उनके प्रमुख है जनरल मनोज पांडे है, जबकि वायुसेना के प्रमुख है मार्शल बी आर चौधरी और नौसेना के प्रमुख है एडमिरल आर हरि कुमार। वहीं बात करते हैं ये तीनों सेनाओं के जो है कोऑर्डिनेट के लिए जो बनाया गया है चीफ ऑफ <clears throat> defence staff, तो वहां पे है लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। <clears throat> प्रश्न संख्या दस है यू आई डी ए आई, ठीक है, ये आधार से, ठीक है, आधार वाला है। तो आधार क्या होता है? Unique identification authority of India. तो यू आई डी ए आई द्वारा जारी नए ए आई चैट, ठीक है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है चैट बॉट का नाम क्या है? ऑप्शन दिया गया है स्पेस, बार्ड, आधार मित्र और लेक्सी। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आधार मित्र। देखते हैं आप जो किसी भी साइट पे जाते हैं तो मे I help you करके एक होता है ना बोट, चैटबॉट बना होता है, तो यू ए आई डी ने, आधार ने जो है एक ए आई चैटबॉट जारी किया है, उसका नाम क्या है वो आपको इस प्रश्न में पूछा गया है, तो उसका नाम है आपको आधार मित्र। तो ये, ये जो है आधार मित्र जो लाया गया है ए आई चैट बॉक्स, इसके थ्रू आप जो है पीवीसी आधार का स्टेटस देख सकते हैं, शिकायतों का पंजीकरण कर सकते हैं और उसे ट्रैक कर सकते हैं। वहीं इससे आधार से संबंधित कुछ और भी तथ्य देखिए। अभी आधार का जो यानी U I A U I D A I के जो सी ई ओ है वो है भी है सौरभ गर्ग है। वहीं आ, एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, आधार में कितने नंबर होते हैं, ठीक है, तो आधार में कितने नंबर होते हैं तो याद होगा चार चार करके यहाँ पे क्या होता है, तीन, तीन होता है, ठीक है, तो यानी चार तीन बारह हो गया, यानी आधार में टोटल डिजिट कितने होते हैं, बारह होते हैं। और प्रश्न को घुमाने के लिए ऐसा भी पूछा जा सकता है, आधार में जो एक वर्चुअल आईडी होती है, वर्चुअल आईडी, अब पूछेगा आपको वर्चुअल आईडी कितने नंबर का होता है, तो वर्चुअल आईडी होता है आपको सोलह डिजिट का होता है, ठीक है, तो इसे याद रखिएगा, वर्चुअल आईडी कितना डिजिट का होता है, सोलह डिजिट का वर्चुअल आईडी होता है, जबकि आधार नंबर होता है वो बारह डिजिट का होता है। तो आज देखते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे आपका क्या है। देखिए आप लोग कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन ऑफ डे का आंसर जरूर दीजिए, क्योंकि पिछले दो से तीन वीडियो में जो है बहुत सारे कमेंट नहीं गिर रहे हैं, तो अगर आपको पता है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, ठीक है। वैसे जो है छमिया के जो है गाना वाना बजेगा तो वहां पे आप लोग लाइक जरूर करेंगे, कमेंट जरूर करेंगे, लेकिन यहाँ पे पढ़ाई वाली बात होगी तो बस देखना है, निकल जाना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे, अयोध्या के राम मंदिर में प्रतिमा के लिए किस देश से दो शिलाएं या पत्थर लाई गई है। जो शालिग्राम की बात जो अभी हाल ही में जो है ना सोशल मीडिया पे काफी ये वायरल हुआ था, शालिग्राम जो लाया जा रहा था, तो आपको पूछा गया वो शालिग्राम किस देश से लाई गई है। ऑप्शन दिया गया है श्रीलंका, भूटान, म्यांमार और नेपाल। इसका सही उत्तर अगर आपको पता हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर साझा करें। तो ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये बहुत अच्छा लगा होगा और आप जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।